आप सभी साथियों का महामना की कामना के इस यूट्यूब चैनल पर मैं हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ। साथियों, आज हम ugcnet/jrf की परीक्षा में प्रतिशत से संबंधित विभिन्न प्रकार के प्रश्नों का अध्ययन करेंगे। दोस्तों, ये प्रश्न सिर्फ ugcnet/jrf की दृष्टि से ही महत्वपूर्ण नहीं है, अपितु अन्य परीक्षाओं की दृष्टि से भी महत्वपूर्ण हैं। तो साथियों, आइए आपको हम प्रतिशत की तरफ ले चलते हैं। सर्वप्रथम हम प्रतिशत के शाब्दिक अर्थ को समझते हैं। प्रतिशत दो शब्दों के मेल से बना हुआ है, प्रतिधन शत, जहां प्रति का अर्थ प्रत्येक से है और शत का अर्थ सौ से है, अर्थात प्रत्येक सौ। साथियों, हम प्रतिशत में और आगे बढ़ने से पहले प्रतिशत के कुछ एक मूल बिंदुओं को जानते हैं, जिसमें बिंदु नंबर एक में हम प्रतिशत को भिन्न में कैसे बदलते हैं यह जानेंगे। प्रतिशत को भिन्न में बदलने के लिए हमें सौ से भाग देना होता है। एक उदाहरण के माध्यम से देखिए, बीस प्रतिशत को अगर हमें भिन्न में बदलना होगा तो बीस बीस में हमें सौ का भाग देना होगा और उत्तर स्वरूप हमें एक बटे पाँच प्राप्त होगा। बिंदु नंबर दो के रूप में हम जानेंगे कि भिन्न को प्रतिशत में कैसे बदला जाए। भिन्न को प्रतिशत में बदलने के लिए हमें भिन्न में सौ से गुणा करना होता है। एक उदाहरण है, अगर हमें एक बटे पाँच को प्रतिशत में बदलना होगा तो एक बटे पाँच में हमें सौ का गुणा करना होता है। बिंदु नंबर तीन के रूप में हम देखते हैं कि दो प्रतिशत का आपस में कैसे तुलना किया जाए। साथियों, इस प्रकार के प्रश्न को हल करने के लिए हमें एक बिंदु अपने मस्तिष्क में याद रखना होगा कि जिससे तुलना की जाए उसको हमेशा हमें हर में रखना होगा। एक उदाहरण के माध्यम से हम समझते हैं, पच्चीस पचास का कितना प्रतिशत है। तो इस उदाहरण में पचास से तुलना की गई है, इसलिए हमने पचास को हर में रखा है और पच्चीस को अंश में रखा है और सौ का गुणा कर दिया है, तो उत्तर स्वरूप हमें पचास प्रतिशत प्राप्त हो गया। और साथियों, आगे बढ़ते हुए हम बिंदु नंबर चार पर पहुंचते हैं, जो कि एक नियम है। नियम यह है कि x का y प्रतिशत इज इक्वल टू y का x प्रतिशत। इस नियम की पुष्टि करने के लिए हम एक उदाहरण लेते हैं। पचास का पच्चीस प्रतिशत बराबर होगा पच्चीस का पचास प्रतिशत के। और जब हम इस उदाहरण को हल करते हैं, पचास गुणे पच्चीस बटे सौ इज इक्वल टू पच्चीस गुणे पचास बटे सौ, और हम देखते हैं कि twelve point five is equal to twelve point five प्राप्त होता है, अर्थात left hand side is equal to right hand side हमें प्राप्त होता है। अतः यह नियम की पुष्टि होती है। अब तो साथियों, हम बिंदु नंबर चार के रूप में प्रतिशत वृद्धि और प्रतिशत कमी को ज्ञात करेंगे। साथियों, प्रतिशत वृद्धि ज्ञात करने के लिए B minus A by A into hundred होता है, जबकि प्रतिशत कमी ज्ञात करने के लिए A minus B by A into hundred होता है, जहां ए वस्तु का क्रय मूल्य होता है और बी जो है वो वस्तु का विक्रय मूल्य होता है। तो हम इस, इस नियम की पुष्टि एक उदाहरण के माध्यम से करते हैं। उदाहरण इस प्रकार है, एक वस्तु का क्रय मूल्य पाँच सौ रुपये है और विक्रय मूल्य सात सौ रुपये है, तो वस्तु के विक्रय में अर्जित लाभ प्रतिशत या हानि प्रतिशत बताइए। तो दोस्तों, इस उदाहरण में हम देखते हैं कि बी का मान सात सौ है और ए का मान पाँच सौ है। हम इस प्रथम नियम में इस वैल्यू को रख देते हैं, तो बी की जगह हमने सात सौ रखा और ए की जगह पाँच सौ रखा और हर में पाँच सौ से भाग करके सौ का गुणा किया, तो इस प्रकार से हमें उत्तर स्वरूप चालीस प्रतिशत प्राप्त होता है। साथियों, अब हम बढ़ते हैं समतुल्य बट्टा, जिसको इंग्लिश में सक्सेसिव डिस्काउंट कहते हैं। यह ugcnet/jrf के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस बार के ugcnet/jrf में इस प्रकार के प्रश्न आए थे, तो दोस्तों इस पर आप लोग विशेष ध्यान दीजिएगा। जब कभी भी किसी भी प्रश्न में क्रमिक रूप से दो या चार छूट या फिर वृद्धि हो तो हम इस नियम का प्रयोग करते हैं। तो एक उदाहरण के माध्यम से हम समझते हैं। उदाहरण इस प्रकार है, किसी वस्तु के विक्रय मूल्य में तीस प्रतिशत की वृद्धि होती है और फिर दस प्रतिशत की कमी होती है, वस्तु के विक्रय में कुल प्रतिशत लाभ या फिर प्रतिशत हानि बताएं। तो एक नियम के माध्यम से हम समझते हैं। ये नियम यह है कि x plus minus y plus minus x y बटे हंड्रेड, और इस उदाहरण में x की वैल्यू तीस प्रतिशत की वृद्धि हो रही है, पॉजिटिव है, और y की वैल्यू निगेटिव में है। तो हम इस नियम में इस मान को रखते हैं तीस माइनस दस माइनस तीस इंटू दस अपान हंड्रेड, और हमें उत्तर स्वरूप तीस माइनस दस माइनस तीन सौ बटे सौ और तीस माइनस दस माइनस तीन और अंत में तीस माइनस तेरह और सत्रह प्रतिशत लाभ के रूप में प्राप्त होता है। तो मित्रों, हम देखेंगे कि यहाँ वैल्यू तीस जो है वो पॉजिटिव रूप में है, इसलिए हमें सत्रह प्रतिशत लाभ प्राप्त होता है।
साथियों, आगे हम बिंदु नंबर सात का अध्ययन करेंगे। बिंदु नंबर सात पे हम एक बहुत ही महत्वपूर्ण कॉन्सेप्ट से क्लियर करेंगे। बिंदु बिंदु नंबर सात में दिया हुआ है, ए बी से पच्चीस प्रतिशत कम है, बी ए से कितना प्रतिशत अधिक है। इस प्रकार के प्रश्नों को हल करने के लिए हमें इस नियम की सहायता लेनी पड़ती है। नियम इस प्रकार है, आर बटे hundred minus R into hundred. साथियों, आर जो है यहाँ पे प्रतिशत वृद्धि या प्रतिशत कमी को दर्शाता है। अगर हमें प्रतिशत वृद्धि होती है तो हमें सौ प्लस are करना होगा और प्रतिशत कमी होती है तो सौ माइनस are करना होता है। इस उदाहरण को हम हल करते हैं तो यहाँ प्रतिशत कमी हो रही है तो पच्चीस बटे सौ माइनस पच्चीस इंटू हंड्रेड करते हैं तो हमें मिलता है पच्चीस बटे पचहत्तर इंटू हंड्रेड और उत्तर स्वरूप तैंतीस दशमलव तीन तीन प्रतिशत प्राप्त होता है। तो साथियों, बिंदु नंबर आठ के रूप में हम जानेंगे, यदि किसी वस्तु का बिक्री मूल्य बढ़ता है तो उपभोक्ता पर पड़ने वाले असर का वो कितने प्रतिशत कम करे कि उस पर कोई असर ना पड़े, उसके खर्चे में कोई असर ना पड़े। तो इस प्रकार के प्रश्न को हम एक उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। उदाहरण इस प्रकार है, यदि किसी वस्तु के बिक्री मूल्य में 25 प्रतिशत की वृद्धि हो तो उपभोक्ता उसका कितना प्रतिशत कम उपभोग करे जिससे उसके खर्चे में कोई परिवर्तन ना हो। साथियों, इस प्रकार के प्रश्न को हल करने के लिए हमें इन दो नियमों की आवश्यकता पड़ती है। नियम इस प्रकार हैं, अगर प्रतिशत की वृद्धि हो रही है तो हम वृद्धि प्रतिशत बटे हंड्रेड प्लस वृद्धि इंटू हंड्रेड करेंगे। अगर प्रतिशत की कमी हो रही है वस्तु के बिक्री मूल्य में तो हम कमी बटे सौ माइनस कमी इंटू कमी इंटू हंड्रेड करेंगे। तो साथियों, इस उदाहरण को हम नियम नंबर एक की सहायता से हल करेंगे क्योंकि इसमें वस्तु की मूल्य में वृद्धि हो रही है। तो हम इस प्रकार इसको हल करते हैं, पच्चीस बटे एक सौ पच्चीस। हमने सौ में पच्चीस इसलिए जोड़ दिया क्योंकि वस्तु के मूल्य में वृद्धि हो रही थी और गुणे सौ किया तो हमने पच्चीस को एक सौ पच्चीस से काटा पाँच बार और पाँच को सौ से काटा बीस प्रतिशत हमें उत्तर के रूप में प्राप्त होता है। साथियों, क्यों इस तरीके से हम आते हैं बिंदु नंबर नौ की तरफ। बिंदु नंबर नौ में हम जानेंगे यदि किसी वृत्त या आयत के एक भुजा या केंद्र की लंबाई में किसी भी प्रतिशत की वृद्धि हो जाने से उसके क्षेत्रफल पर क्या परिवर्तन पड़ता है। तो साथियों, हम इसको एक उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। उदाहरण इस प्रकार है, यदि किसी वृत्त के केंद्र में पचास प्रतिशत की वृद्धि हो जाए तो उसके क्षेत्रफल पर क्या परिवर्तन पड़ेगा। तो साथियों, इस उदाहरण को हल करने के लिए हमें एक मूलभूत जानकारी होनी अति आवश्यक है।
वो इस प्रकार कि वृत्त का क्षेत्रफल is equal to pi r square, अर्थात वृत्त का क्षेत्रफल उसके रेडियस, उसके केंद्र की लंबाई का स्क्वायर के समतुल्य होता है। तो साथियों, इस प्रश्न में हम मानते हैं कि वृत्त के केंद्र की लंबाई पहले 100 रही थी और अब 50 प्रतिशत की वृद्धि हो जाने से 150 हो गई होगी। तो साथियों, हम ए इनिशियल और ए फाइनल की वैल्यू रखते हैं 100 का स्क्वायर बटे 150 का स्क्वायर, क्योंकि आर स्क्वायर के समतुल्य होता है वृत्त का क्षेत्रफल। तो इस प्रकार जीरो से जीरो को हमने कट करते हैं और 10 का स्क्वायर 100 और 15 का स्क्वायर 225, अर्थात प्रारंभिक क्षेत्रफल जो था वो 100 था और अब बढ़ा हुआ क्षेत्रफल जो है वो 225 है। और वृद्धि हमें ज्ञात करने के लिए हम 225 में से 100 घटाएंगे और 125 प्रतिशत हम क्षेत्रफल में वृद्धि प्राप्त होगी। साथियों, हम चलते हैं बिंदु नंबर 10 की तरफ, जो आज के हमारे इस वीडियो का अंतिम बिंदु होगा। तो साथियों, इस बिंदु पर हम देखेंगे एक उदाहरण के माध्यम से। उदाहरण इस प्रकार है, एक परीक्षा में एक छात्र को 45 प्रतिशत अंक मिलता है तो वह 80 अंक से फेल हो जाता है, जबकि इसी परीक्षा में एक दूसरे छात्र को कुल अंक का 60 प्रतिशत मिले और वह 25 अंक ज़्यादा पाता है, तो टोटल पूर्णांक हमें ज्ञात करना है। साथियों, इस प्रकार के प्रश्न को हल करने के लिए हमें इस कॉन्सेप्ट की ज़रूरत पड़ती है। 45 प्रतिशत अंक उसको मिलता है तो वह 80 अंक से फेल होता है, इसलिए उसको 80 अंक की और ज़रूरत होती है, तो हम उसको प्लस सिंबल के साथ लिखते हैं। और उस दूसरे विद्यार्थी को 60 प्रतिशत अंक मिलता है, उसके 25 प्रतिशत अंक ज़्यादा हैं फेल हो पास होने से, तो उसको हम माइनस चिन्ह के साथ लिखते हैं। और इस प्रकार 25 प्रतिशत और 60 प्रतिशत को घटाते हैं तो 15 प्रतिशत प्राप्त होता है और 80 और 25 को जोड़ के 105 प्रतिशत प्राप्त होता है। एक प्रतिशत की वैल्यू 7 प्रतिशत हमें प्राप्त 7 मिलता है, तो हमें 100 प्रतिशत की वैल्यू 700 प्राप्त होती है। अतः टोटल पूर्णांक हमें 700 प्राप्त होता है। तो साथियों, इस तरीके से ये रहा आज हमारा प्रतिशत का वीडियो, जिसको हमने 10 बिंदुओं में आप सभी के सामने प्रस्तुत किया। साथियों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने आगे आने वाली वीडियो से आप हमेशा अवगत रहें। धन्यवाद।